इस समय की सबसे बड़ी खबर है, 28 फरवरी 2002 को अहमदाबाद के नरोदा गांव में 11 लोगों को जिंदा जला दिया गया था। आज विशेष अदालत ने सभी आरोपियों को बरी कर दिया। इनमें MAYA KODNANI भी शामिल है, जो उस समय गुजरात सरकार में मंत्री थीं। कानून की नज़र में उन 11 लोगों की हत्यारा कोई नहीं निकला है। तो सोचिए, इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है कि किस तरह से गुजरात के नरोदा गांव दंगे में स्पेशल कोर्ट ने सभी आरोपियों को बरी कर दिया है। यहाँ 11 मुस्लिमों की हत्या की गई थी, 86 आरोपी थे, इसमें से कुछ की मौत हो चुकी है। आरोपियों में पूर्व मंत्री एवं भाजपा नेता MAYA KODNANI, बजरंग दल के बाबू बजरंगी, विश्व हिंदू परिषद के जयदीप पटेल भी थे। MAYA KODNANI ने कहा था कि वो दंगे के वक्त नरोदा में नहीं थी, जबकि चश्मदीदों का कहना था कि वो दंगे के वक्त नरोदा में थी, उन्होंने भीड़ को उकसाया था। 2017 में अमित शाह MAYA KODNANI के बचाव में गवाह के तौर पर कोर्ट में पेश हुए थे। तो इस समय की सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं कि जो गुजरात दंगे से जुड़ा मामला है, जिस पर यह बड़ी खबर आई है, और इस मामले में MAYA KODNANI समेत 11 को बरी कर दिया गया है। तो इस सबसे बड़ी खबर है। तो MAYA KODNANI समेत बारी बाबू बजरंगी सारे लोग बरी हुए हैं। गुजरात दंगे में इन MAYA KODNANI और बाबू बजरंगी बड़े प्लेयर थे। वहीं बिल्किस बानो के मामले में जब सारे दोषियों को रिहा कर दिया गया था, जो लोअर कोर्ट से दोषी थे, उसके बाद रिहा किया गया था, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही। तो इस समय की सबसे बड़ी खबर है। दूसरी एक और बड़ी खबर है, सोचिए बीजेपी के जो गवर्नर हैं वो किस तरह से अड़ंगा लगा रहे हैं। बीजेपी और केंद्र सरकार के लिए शर्म की बात है कि झारखंड सरकार और हेमंत सोरेन जेएमएम ओबीसी को 27% रिजर्वेशन देना चाहते हैं और केंद्र सरकार के सबसे बड़े कानूनी अधिकारी अटॉर्नी जनरल की सलाह पर राज्यपाल, जो बीजेपी के बड़े नेता रहे, ने अड़ंगा डाल दिया है। बीजेपी झारखंड हारेगी, नहीं बढ़ेगी ओबीसी एवं अन्य वर्गों का आरक्षण, राज्यपाल ने लौटाया विधायक विधेयक। आपको बता दूं कि राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश वो राज्य हैं जहां आज भी ओबीसी को 27% रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है, जिसको लेकर लगातार लोग संघर्ष रहते हैं। तो सोचिए, ओबीसी की बात करना, उनके संवैधानिक अधिकार को न देना, ये भी एक आज की सबसे बड़ी खबर है। और इससे हो सकता है कि बीजेपी को बड़ा चुनावी झटका लग सकता है, नुकसान हो सकता है। वहीं एक बड़ा फैसला स्टालिन ने किया है। विश्वनाथ प्रताप सिंह की तस्वीर जो है वो मूर्ति जो है वो चेन्नई में लगाई जाएगी। सोचिए, उन्नीस सौ बिरानवे में मंडल कमीशन की सिफारिशों को उन्होंने लागू किया था। इसको लेकर बड़ा बड़ा फैसला हुआ है और स्टालिन जो हैं वो सोशल जस्टिस की इस पूरी लड़ाई को लीड करते हुए दिख रहे हैं। उन्होंने फैसला किया है कि वीपी सिंह का मूर्ति जो है वो लगाया जाएगा चेन्नई में। आपको बता दें कि उन्नीस सौ बिरानवे में मंडल कमीशन को लागू किया गया जनता दल की सरकार में, और साथ ही अर्जुन सिंह ने हायर एजुकेशन में रिजर्वेशन दिया था। वीपी सिंह ने ओबीसी को सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया। अर्जुन सिंह ने ओबीसी के लिए उच्च शिक्षा संस्थाओं के दरवाजे खोल दिया। ठाकुरों की न्याय भावना से घबराकर कॉलेजियम ने उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट में ठाकुर जज बनाना ही बंद कर दिया। आज चौंतीस में एक भी ठाकुर जज नहीं है। ठाकुरों में अपनी न्याय प्रवृत्ति की भारी कीमत चुकाई है। ठाकुर संपादक भी बनने बंद हो गए। डर है कि पता नहीं कब न्याय कर दे। एसपी सिंह ठाकुर कम्युनिटी से ही पत्रकार थे। आश्चर्यजनक है उत्तर भारत के नेताओं को कभी नहीं लगा कि ये काम उनको करना चाहिए। तमिलनाडु को समझ में आ गया। वीपी सिंह ने जाने कितने परिवारों में खुशियां लाई, बड़ा काम किया, उनको नमन। सामाजिक न्याय के मसीहा पूर्व प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रसाद सिंह की विशाल मूर्ति चेन्नई में लगेगी। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने आज घोषणा की है कि मंडल कमीशन का अच्छा असर आज करोड़ों ओबीसी परिवारों पर है। बाबा साहेब की जयंती की छुट्टी और भारत रत्न भी उनके समय में ही हुआ था। तो ये बड़ी खबर है कि किस तरह से बड़े सामाजिक न्याय के दो सबसे बड़े काम ठाकुरों के हाथों हुए। वीपी सिंह और अर्जुन सिंह दोनों के सादर नमन, उनमें न्याय भावना थी इसलिए कर दिया। तो ये बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूँ, सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। और अभी MAYA KODNANI जो है वो बड़ी हो गई हैं, बाबू बजरंगी बड़े हो गए हैं। तो ये बड़ी खबरें थी। इन खबरों पर आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।